Unscripted Podcast के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। इस बार हमारे साथ आज की कॉन्वर्जेशन में Kunwar Vasudev यहाँ पर मौजूद है।
सरकार निकम्मी है सर। पिछले दिन चार बरसातें हुई, सड़कों पे ऐसे लग रहा था समुंदर आ गया। कौन सी स्मार्ट सिटी? राइका फॉरेस्ट काट रहे हैं, स्मार्ट सिटी बना रहे हैं।
चंडीगढ़ की आपने बात करी, वो अपने कल्चर को काफ़ी हाइप देते हैं, बट यहाँ पे अगर आप डोगरी ग्राई कह रहे,
हाँ, ये यहाँ पे आप आ जाओ, हाँ, उ'ऐ जे मैं डोगरी बोलना, जे मैं इत्थै डोगरी बोलना, अद्धे लोकें आखना एह् ते ग्राईं बंदा है। सांबा की डोगरी अलग होगी, कठुआ की अलग होगी, मेरी अलग होगी, आपकी अलग होगी। तो मैं समझता हूँ एक बहुत अच्छी चीज़ है, मगर सरकार निकम्मी।
हेरिटेज साइट्स काफ़ी हैं जम्मू शहर में, लेकिन कंपैरेटिवली अगर आप बाकी स्टेट्स की बात करें वैसे यार प्रिजर्व करके रखा नहीं जा रहा।
जम्मू का जो कल्चर है उसको ख़त्म करने में एडमिनिस्ट्रेशन का, गवर्नमेंट का, ब्यूरोक्रेसी का ही हाथ है।
आपने आर्टिकल की बात छेड़ दी है तो एक और क्वेश्चन पूछ लूँ। शॉर्ट में बताएं कि क्या कुछ चीज़ें थी जो हटनी चाहिए थी, पूरा का पूरा आर्टिकल उसके लिए हटा दिया गया।
कश्मीर सेंट्रिक पॉलिटिक्स हटनी चाहिए थी, जम्मू कश्मीर बराबर होना चाहिए था, लद्दाख बराबर होना चाहिए था। जो पावर है वो जम्मू से चलनी चाहिए थी, क्योंकि जम्मू इकोनॉमिक हब भी है और जम्मू बेहतर जानता है कि कैसे जम्मू कश्मीर को चलाया जाए, क्योंकि कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, हेरिटेज जो हमारा हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू है, जम्मू ने चलाया और आगे भी चला चलाने का दम रखता है।
तो Unscripted Podcast के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। मैं और Zoddie हम दोनों फिर हाजिर हैं और इस बार हमारे साथ आज की कॉन्वर्जेशन में Kunwar Vasudev यहाँ पर मौजूद है। पहले तो बात करेंगे वासु की जिस तरीके से कल्चरल को लेकर आप बहुत काम कर रहे हैं, तो आज का यूथ और आज का कल्चर किस तरीके से बदलता जा रहा है और यूथ भी उसके साथ साथ बदलता जा रहा है।
देखो, कल्चर किसी भी आदमी की बेसिक रूट्स होती हैं। जब आप महाराष्ट्र जाते हो, पंजाब जाते हो, तो जब आप एंटर करते हो आपको पता लगता है कि आप पंजाबियों के कल्चर में आए हो, मराठियों के कल्चर में आए हो। मगर जम्मू में जो हमारा यूथ है पिछले कई सालों से अपना कल्चर भूल गया है, डाइल्यूट हो गया कल्चर, मिक्स हो गया है, भूल रहा है। अब सबसे बड़ी एग्जांपल है Zoddie भाई है हमारे साथ, इनको देख के हमें पूरी योयो वाली फीलिंग आती है कि ये वेस्टर्न कल्चर है, इनके अंदर पूरा दिखता है। मगर जब आप इनसे बात करो आपको इनकी डोगरी सुन के पता लगेगा कि अपनी रूट्स के साथ भी जुड़े हुए हैं। तो बेसिक एम मेरा और हमारी ऑर्गेनाइजेशन का यही है कि आप जितना मर्जी आप वेस्टर्नाइज हो जाओ, आप अपनी मर्ज़ी से जो मर्ज़ी आप करना चाहते हो करो, मगर जो आपकी बेसिक रूट्स हैं, जो डोगरा कल्चर है जम्मू प्रोविंस का, उसको नहीं छोड़ो, क्योंकि बंदे की जो पहचान होती है बेसिक उसकी आइडेंटिटी उसका कल्चर होता है, और जो भी आपको पहचानेगा वो आपके कल्चर से ही पहचान।
बट क्या रीज़न है आपको लगता है यार यूथ जो है कहीं ना कहीं डाइवर्ट हो रहा है?
ये तो हमारी जो पहले जनरेशन्स थी, जो हमारे माँ बाप या उनसे पहले, उनकी भी कहीं ना कहीं गलती है कि उन्होंने वो कल्चर हमारे अंदर नहीं डाला, हमने वो कल्चर इनकलकेट नहीं किया। और यूथ की भी गलती है, और हमारे जो एडमिनिस्ट्रेशन या जो गवर्नमेंट होती है उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है कल्चर को आगे कैरी फॉरवर्ड करने में। तो जो हमारी पिछली सरकारें थी, एडमिनिस्ट्रेशन थी, और जो हमारी सॉफ्ट पावर्स होती हैं एंटरटेनमेंट के ज़रिए, या जैसे आजकल आप लोग पॉडकास्ट में हो, वैसे जो चीज़ें पहले चलती थी उसमें हमारे कल्चर को बिल्कुल निगलेक्ट किया गया और बाहर के कल्चर को, इंडिया के बाहर के नहीं, जम्मू से बाहर के कल्चर को काफ़ी हाईलाइट किया गया, पांच सितारे लगा के दिखाया गया कि वो बेटर है।
आज की डेट में मैं ये कह सकता हूँ कि वो चेंज हो रहा है। जो जम्मू का एक नौजवान होगा, यंगस्टर होगा, वो जम्मू के मीडिया को, जम्मू के एंटरटेनमेंट को ज़्यादा कंज्यूम कर।
तो ये जो टर्म है कल्चरल पॉल्यूशन, ये हमें बहुत देखने को मिल रहा है क्योंकि लोग वेस्टर्न कल्चर के साथ ज़्यादा अडेप्ट हो रहे हैं। तो क्या इसका रीज़न ये भी है कि सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और एक कुछ स्टैंडर्ड सेट हो गया सोसाइटी में, यानी कि अगर आप
यूजुअली मेरे को लगता है फ़ोन पे ही सारे लोग रहते हैं और वो जो फ़ोन पे देखते हैं उन्हें लगता है कि यार ये जो सोशल मीडिया की लाइफ है काफ़ी फैंसी चल रही है, हमें भी ये करना।
एग्जैक्टली इंग्लिश बोल रहे हैं तो एक अलग स्टैंडर्ड सेट होगा, वेस्टर्न कल्चर को अडॉप्ट करें, वेस्टर्न कल्चर कपड़े पहन रहे हैं तो अलग स्टैंडर्ड सेट होगा।
देखो, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, आप वेस्टर्न कल्चर को फॉलो कर रहे हो, अच्छी बात है। ग्लोबलाइजेशन इसी का नाम है कि पूरा वर्ल्ड जो है ग्लोबल विलेज है। आप वेस्टर्न कल्चर को देखो, अब सोशल मीडिया का ज़माना है, आप बाकी कल्चर्स को देखो, मगर अपने कल्चर को नहीं भूलो। हम लोग बाकियों के घरों की तारीफ़ करें मगर ये नहीं बोलें कि हमारा घर जो है वो गलत है या अपने घर में रहना छोड़ दें तो वो गलत होगा, वो अपनी सेल्फ जिसको बोलते हैं सेल्फ डिस्ट्रक्शन हो जाएगी उसमें। आप वेस्टर्न कल्चर देखो, आप बाकियों को देखो, Instagram मैं भी चलाता हूँ, मैं भी वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करता हूँ, मैं भी हिप हॉप सुनता हूँ, सब कुछ करता हूँ जो एक नॉर्मल टीनेजर करता है, मगर मेरे जहन में मेरी आइडियोलॉजी ये है कि अपना कल्चर जो है वो अपना ही रहेगा। हमारा कल्चर को आप इतना स्ट्रॉन्ग कर दो कि बाहर के लोग आके बोलें कि यार ये कल्चर भी सही है।
बिल्कुल, कल्चर की आपने बात करी, हेरिटेज साइट्स काफ़ी हैं जम्मू शहर में, लेकिन कंपैरेटिवली अगर आप बाकी स्टेट्स की बात करें वैसे यार प्रिजर्व करके रखा नहीं जा रहा, सारा फोकस जो है वो जम्मू ज़ू पे ही जा रहा है।
देखो, पहली बात ज़ू की मैं बात करूँगा, मेरी नज़र में तो ज़ू गलत है, मेरी आइडियोलॉजी में ज़ू है ही गलत है। अगर आपने जानवरों के साथ इंटरेक्ट करना है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाओ, आप जानवरों को जाके विजिट करो, जानवर बाउंड नहीं है आपको आपके आगे भौंकने।
बिल्कुल वही बात करी हमने लास्ट पॉडकास्ट पे कि कंक्रीट बनाया जा रहा है,
एग्जैक्टली
तो ये जो ज़ू वाली बात है, हालांकि वो जो बनाया है वो भी मेंटेन नहीं किया हुआ है, मेरी नज़र में तो बनाना ही नहीं चाहिए। और जो हेरिटेज साइट की आपने बात की, मुबारक मंडी का पैलेस सबसे बड़ी चीज़ है जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन आज भी गलत है उस चीज़ में, और दस साल पहले, बीस साल पहले जब से हमारी गवर्नमेंट चल रही है तब से गलत है, क्योंकि जम्मू का जो कल्चर है उसको ख़त्म करने में एडमिनिस्ट्रेशन का, गवर्नमेंट का, ब्यूरोक्रेसी का ही हाथ है। पैसे सेंक्शन होते हैं सेंटर से, आरटीआई लगा के ये चेक किए, पैसे अच्छे खासे सेंक्शन होते हैं, मगर जब ग्राउंड लेवल पे आप चेक करोगे तो वो कहीं लगते ही नहीं है।
बट वहाँ तक तो
तो इसमें मैं समझता हूँ कि यूथ को ही पॉलिटिकली एक्टिव होना पड़ेगा अपने कल्चर के लिए, अपने लिए, ताकि हम बाहर जाके बता पाएँ कि हमारे पास ये है।
बिल्कुल। अ, दो एस्पेक्ट्स हैं इसके कि हमने जब पहले प्रीवियस पॉडकास्ट भी किए उसमें कुछ हिस्टोरियंस आए थे और उनका भी ये कहना था कि जो हमारी हिस्ट्री है ना वो मैनिपुलेट की गई है, जिस वजह से आज इतनी डाइवर्स हमारी साइकोलॉजी है अपने हेरिटेज को लेकर। यानी कि हमारा जो हिस्ट्री है हर एक का अलग अलग पर्सपेक्ट होगा, क्यों? क्योंकि कुछ भी एक्चुअल में हाँ एग्जैक्टली।
कॉन्क्रीट कुछ।
तो इस वजह से ही जो मे बी एक ये भी रीज़न हो सकता है कि जो यूथ है वो अपने कल्चर से दूर होता जा रहा है।
देखिए, इस पे मेरे दो पॉइंट्स हैं। जो हमारी इंडियन हिस्ट्री है, एंशियंट, मिडीवल और मॉडर्न, वो भी मैनिपुलेटेड है। और अगर मैं जम्मू की बात करूं, जम्मू कश्मीर की, तो वो भी पूरी तरह से मैनिपुलेटेड है। अब आप हिस्ट्री में जाओ, हालांकि मैंने हिस्ट्री पढ़ी है मगर मैं उतना उसमें डीप नहीं जाऊंगा।
जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में स्टार्टिंग से आप देखो तो जम्मू प्रोविंस ने जम्मू कश्मीर को एडमिनिस्टर किया है, एडमिनिस्ट्रेशन यहीं से चली है, चाहे पहले रजौरी से चली, फिर उधमपुर से चली, उसके बाद महाराजा रंजीत सिंह ने छोटे से एम्पायर्स थे जो जो इंडिपेंडेंट थे उनको जोड़ा, और उसके बाद जम्मू कश्मीर जो एक पूरा एम्पायर बना, गिलगित बाल्टिस्तान तक गया। मगर आज की डेट में आप जे एंड के की हिस्ट्री पढ़ो, आज फिर थोड़ा फ़र्क है, मगर जब हमारा टाइम था हम जे एंड के की हिस्ट्री पढ़ते थे, वो बिल्कुल ही अलग थी, उसमें कहीं और से ही दिखाते थे कि पावर कहीं और है। तो मैं ये समझता हूँ कि यूथ के लिए हम यूथ को ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि जब आपके पास चार चार सोर्सेज होंगे, चारों अलग सोर्सेज होंगे, चारों में डिफरेंस होगा, तो यूथ भी बोलेगा यार मैं क्यों चार पढ़ूँ, मैं बाहर
बिल्कुल ओपिनियंस अलग रहेंगे।
तो मेरे को लगता है कहीं ना कहीं पढ़ाई में भी यार, अगर पढ़ाई भी चल रही तो कहीं एक सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए जिसमें आपके कल्चर के बारे में बताया जाए। आपने गिलगित बल्तिस्तान की बात करी, मेरे को लगता है पता होगा किसी, हमारे साथ ही कहीं बैठे नहीं, नहीं पता होगा कहाँ है, मैप में ही है, टच करके देखो ये यार वहाँ है।
नहीं पता होगा। मैक्सिमम को नहीं पता इसमें यही, इसमें सरकार की गलती है। मैं यूथ को गलत कभी नहीं बोलता, जितने मैंने स्पीचेस दिए, इंटरव्यू दिए, यूथ वही करता है जो उसके सामने होगा। यूथ के सामने आप चार अलग ऑप्शंस रख दोगे, यूथ एक बड़ा ही डेलीकेट माइंडसेट के साथ चलता है, वो बोलेगा यार इन चारों को छोड़ो, मैंने क्या करना है कल्चर के साथ, वो अपनी लाइफ एंजॉय करेगा, वो वेस्टर्न की तरफ जाएगा, धीरे धीरे करके कल्चर ख़त्म हो जाएगा। जैसे चंडीगढ़ दिल्ली में जाओ, कोई कल्चर है वहाँ पे?
बट चंडीगढ़ की आपने बात करी, वो अपने कल्चर को काफ़ी हाइप देते हैं ना, बड़ा अच्छा प्राउड लगता है।
बिल्कुल, और अपनी लैंग्वेज में कम्युनिकेशन करना बहुत इनको
लेकिन यही एग्जैक्टली बड़ा अच्छा लगता है ना, फैंसी लगता है। बट यहाँ पे अगर आप डोगरी ग्राई करें,
हाँ, ये यहाँ पे आप आ जाओ, हाँ उ'ऐ जे मैं डोगरी बोलना, जे मैं इत्थै डोगरी बोलना, अद्धे लोकें आखना एह् ते ग्राईं बंदा है।
हाँ तो ऐसा
वो वो सोच को आजकल वो चेंज हो गई है। वैसे वो मेरी नज़र में वो चेंज हो गई है। जो हमारा यूथ है आज की डेट का जो यूथ है, यूथ जब मैं बोलता हूँ तो 18 से लेके 25 साल तक के जो बच्चे हैं या जो नौजवान हैं, वो ट्राई कर रहे हैं डोगरी बोलने को। और आजकल डोगरी बोलने को वो एक मस्कुलिन चीज़ देखते हैं कि अगर मैं डोगरी बोल रहा हूँ तो अच्छी बात है। तो मेरी नज़र में एक पॉजिटिव चेंज है और अभी ये पाँच सालों में आया है। और ये इसमें सरकार का, एडमिनिस्ट्रेशन का कोई हाथ नहीं है, इसमें आपके जैसे लोग, मेरे जैसे लोग, बाकी इन्फ्लुएंसर जो हैं उनका रोल है, उन्होंने डोगरी को प्रमोट किया, उन्होंने कल्चर को प्रमोट
एग्जैक्टली अपनी जो मदर लैंग्वेज है उससे तो सबको नॉलेज होनी चाहिए। एग्जैक्टली, और प्यार होना चाहिए।
प्यार प्यार भी होना चाहिए।
अकेडमिक्स की बात करते हैं, जो अकेडमिक्स इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर भी या तो हिंदी मीडियम होंगे या तो इंग्लिश मीडियम होंगे, मोस्टली इंग्लिश मीडियम मिलते हैं और वहाँ पर बच्चों को कहा जाता है आप इंग्लिश में कम्युनिकेशन करें। लेकिन अब जाकर कुछ सिलेबस भी बदल रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि जो आपकी रीजनल लैंग्वेज है वो आपको सिखाई जाएगी। लेकिन घर पर पेरेंट्स जो हैं वो उन्हीं बच्चों से हिंदी में बात करते हैं या इंग्लिश में बात करते हैं, यानी कि बच्चे जो हैं अगर वहाँ पर डोगरी पढ़ेंगे तो घर पर जो इन्वायरमेंट उनको अच्छा मिल सकता है डोगरी बोलने का, वो नहीं मिलता।
किया। ये जो रीजनल लैंग्वेज की आपने बात की, सबसे पहले तो पॉलिटिक्स से होने के नाते मैं एक क्लियर कर दूँ चीज़, लैंग्वेज उन्होंने टीवी में, एड्स में, मीडिया में बता दिया कि ले आए हैं, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर देखो इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए तो वो ज़ीरो है। तो सरकार इसमें भी गलत है, मैं हूँ ही एंटी इस्टेब्लिशमेंट, मैं उनके खिलाफ ही बोलूँगा। और दूसरे नंबर पे घर पे जो पेरेंट्स हैं उनको अपनी सोच चेंज करनी पड़ेगी। जैसे मेरे पेरेंट्स हैं वो भी मेरे से हिंदी में बात करते थे, और सच बोलूँ तो इलेवन ट्वेल्थ तक मेरे को डोगरी आती भी नहीं थी, मगर ये मेरा डिसीजन था कि मैंने डोगरी सीखनी है। मैं अपने आगे पीछे देखता था, मुझे अच्छा लगा, मैं अपने कल्चर के साथ जुड़ना चाहता था। और वैसे ही जो अभी यूथ जुड़ रहा है तो पेरेंट्स को कम से कम इतनी लिबर्टी देनी चाहिए। आजकल तो वैसे पेरेंट्स को खुद भी डोगरी नहीं आती है, जिसको आती है वो अपने बच्चों को प्लीज़ सिखाओ, और आपको पता लगेगा आगे आने वाले दस सालों में, जब जैसे कि अभी जम्मू कश्मीर जो है बाहर से लोग काफ़ी आ रहे हैं यहाँ पे, जब वो यहाँ पे आ जाएंगे तो आपके अंदर और उनके अंदर एक ही डिफरेंस होगा कि आपको डोगरी आती होगी, और उसी डोगरी के बेसिस पे आप ये सोच सकते हो कि आप जम्मू कश्मीर के नेटिव हो, वरना कोई फ़र्क रहेगा नहीं।
नहीं यार।
पर अ, क्या कुछ तरीके हो सकते हैं जिससे हम अपना कल्चर प्रिजर्व कर सकें? एक तो हेरिटेज साइट्स हैं जो हमारा हिस्ट्री बताती हैं कि अगर यहाँ पर डोगरा डायनेस्टी थी तो वो कैसी थी और किस तरीके से पूरे हमारा कल्चर था, लेकिन फिर भी जो फार फ्लंग एरियाज़ है वहाँ पर हमारा कल्चर अभी भी प्रिजर्व्ड है, तो उसको बचाने के लिए क्या कुछ तरीके हो सकते हैं, और ख़ासकर जो अर्बन एरियाज़ है वहाँ पर?
बिल्कुल, मैं रुकूंगा बीच में। अब अमरनाथ यात्रा चल रही है, अब जो यात्री आ रहे हैं वो कहाँ जाएंगे आप बताओ, देखने क्या दिखाएंगे उन्हें आप?
वही चीज़ है ना, एडमिनिस्ट्रेशन की गलती। मैं अभी पिछले दिनों पंचैरी गया था, उधमपुर में फार फ्लंग एरिया है, वहाँ पे डोगरी कल्चर इतने बेहतरीन तरीके से प्रिजर्व किया हुआ है। आप उनके डांस देखो, उनका फोक म्यूज़िक देखो। अमरनाथ यात्रियों को ऐसी कई चीज़ें हम दिखा सकते हैं। जम्मू के पास कल्चर की कमी नहीं है, we are rich in culture, हमारा कल्चर बहुत रिच है और आज का नहीं है, कई सौ सालों का। मगर इसको अच्छे से चैनलाइज करना आना चाहिए, प्रेजेंट करना आना चाहिए और प्रमोट करना आना चाहिए। और इसमें सरकार का पैसा लगना ज़रूरी है। आप लोग, मैं या कोई और जितना मर्जी ट्राई कर ले, उतने बड़े पर्दे पर हम अपने कल्चर को नहीं प्रमोट कर पाएंगे जिस पर्दे पे सरकार कर सकती है। पंजाब गवर्नमेंट है, पंजाबियत को कितना प्रमोट, विदेशों में प्रमोट करती है।
बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वाइड ही है,
मराठी गवर्नमेंट है महाराष्ट्र की, कितना प्रमोट करती है। गुजराती लोग कितना प्रमोट करते हैं। आपने कभी देखा जम्मू के अंदर कोई, पहले की बात कर लो कि हमारा एमपी, एमएलए, कोई मिनिस्टर जिसने कभी कोशिश भी की हो कि हम जम्मू का जो कल्चर है उसको बड़े पर्दे पर प्रमोट करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो ट्राई करता भी है उसको बाकी वाले नीचे खींच लेते हैं।
दबा
बिल्कुल, अ, महाराष्ट्र की आपने बात की, वहाँ पर एक हार्ड एंड फास्ट रूल है कि अगर आप महाराष्ट्र में हैं, चाहे आप काम के पर्पज़ से आ रहे हैं किसी भी स्टेट से आ रहे हैं, लेकिन आपको मराठी के कुछ ऐसी लैंग्वेज है जो आनी चाहिए।
आनी चाहिए।
तो जम्मू कश्मीर में भी अगर इसे लाया जाता है तो लगता है कि कुछ सक्सेसफुल होगा ये।
देखिए, जो महाराष्ट्र का सिनेरियो है मेरी नज़र में वो बिल्कुल ठीक है, और जम्मू का कॉन्टेक्स्ट ही बिल्कुल अलग है। जम्मू में आप बाहर वालों को क्या बोलोगे, आप तो खुद ही नहीं आपको आती। जम्मू सिटी की मैं बात करूं, जम्मू सिटी में कौन डोगरी बोल लेता है? आप आगे पीछे दस किलोमीटर की रेडियस में देख लो, सौ में से पचास पचास का रेशो होगा। और मैं समझता हूँ पचास पचास का रेशो होना एक शर्म की बात है जम्मू के लिए। तो इस चीज़ को चेंज करना पड़ेगा। जो हमसे पहले थे उनसे कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि अगर वो करना चाहते वो कर देते। हमारी जनरेशन, आपकी जनरेशन, आने वाली जनरेशन ही इसको चेंज कर सकती है। उम्मीद है मेरे को, क्योंकि लोग ट्राई कर रहे हैं, जो यूथ है वो ट्राई कर रही है, बस सपोर्ट की ज़रूरत है।
तो आपने कहा सरकार जो है वो कुछ कर नहीं रही है ना।
सरकार निकम्मी है सर,
बिजी है ना थोड़ी शहर पर स्मार्ट भी तो बना।
जम्मू जू बना रहे हैं, हाई कोर्ट बना रहे हैं,
नहीं शहर स्मार्ट
पिछले दिन चार बरसातें हुई, सड़कों पे ऐसे लग रहा था समुंदर आ गया। कौन सी स्मार्ट सिटी?
वो तवी फ्रंट का काम चल रहा है, <laughs> तभी थोड़ा पानी रोक
कैजुअल थोड़ा बेसिक चल रहा हूँ।
रायका फॉरेस्ट काट रहे हैं, स्मार्ट सिटी बना रहे हैं, ये सोच लो आप।
अच्छा रायका की बात करिए वो चल ही रहा है अभी का, काफ़ी हाइप्ड अप है इशू। क्या, क्या आपको क्या लगता है आप खुद लॉ कर रहे हैं?
देखो हाँ जी हाँ जी, तो हमने प्रोटेस्ट भी किया उसको रिलेटेड। डेवलपमेंट ज़रूरी है जम्मू के लिए, इस वक्त डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है। जम्मू एक डेवलपिंग स्टेज पे है, मगर जो सेंसिबल बंदा होगा, जो सेंसिबल इंसान होगा, वो हमेशा यही कहेगा डेवलपमेंट चाहिए मगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट चाहिए। डेवलपमेंट वो चाहिए जो आगे वाली जनरेशन भी इंजॉय कर पाए। आप फॉरेस्ट काट रहे हो और जम्मू में है क्या मेरे को बताओ? जो बाहर के लोग जम्मू में आते हैं वो, अब मैं कैजुअली बोल रहा हूँ, बाहर वाले लोग इधर आके खो ही जाते हैं जब वो
मेरे को तो लगता है सिद्धड़ा पहुंचता लगता है श्रीनगर शुरू हो गया <laughs> सेल्फी
वहाँ के स्वेटर पहन
हरियाली देखते हैं, ग्रीनरी देखते हैं, दिल्ली के लोग देख फोटो खिंचाने लगते हैं वहाँ पे जंगलों के साथ, तो वो फील लेते हैं, वो वाइब लेते हैं। और वाइब के साथ साथ उसके हेल्थ के लिए भी बड़ी अच्छी चीज़ है, उसको लंग्स बोलते हैं जम्मू का, अगर आपको पता हो।
बिल्कुल।
अगर जम्मू में जब कोरोना था तो जम्मू के लोगों की आर्टिफिशियल ऑक्सीजन की डिपेंडेंसी काफ़ी कम थी, तो वो ऐसे ही फॉरेस्ट की वजह से थी।
एग्जैक्टली
अब सरकार अगर चाहती है कि हम ऑक्सीजन भी आर्टिफिशियल नहीं तो काटे, खुले काटे पेड़,
रायका की बात कर रहे हैं तो एक और क्वेश्चन रायका से रिलेटेड, क्योंकि आप लॉ कर रहे हो तो जो लॉयर्स की फेडरेशन है या बार एसोसिएशन है वो इसको किस एस्पेक्ट से देखते हैं, क्योंकि उनमें भी अलग अलग हमें एस्पेक्ट देखने को मिल रहे हैं, कुछ सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हाँ, अलग अलग ओपिनियंस आ रहे हैं,
लेकिन उनमें भी दो तरह के लॉयर्स मेरे को कुछ यंग बडिंग लॉयर्स है
और वो सारे बोल रहे हैं कि रायका नहीं कटना चाहिए,
क्योंकि उन्हें लग रहा है कि यार हम जब हाई कोर्ट शिफ्ट होगा मैं देख रहा था किसी ने पोस्ट किया था कि हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा यार रोज इतना ट्रैवल
इकोनॉमिकली साउंड
बिल्कुल मुश्किल हो जाएगा। जो लॉ कर रहे हैं ज़रूरी नहीं है वो सारे एक डिसेंट फैमिली से हो, हम्बल फैमिली से हो। कब कई लोग जो है वो थोड़े डाउन ट्रॉडन फैमिली से हैं, इकोनॉमिकली वीक है, तभी तो वो लॉ कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। जो बंदा ऑलरेडी दूर से आ रहा है, पेट्रोल पे पैसा वेस्ट हो रहा है, हर चीज़ रिसोर्सेज पे पैसा वेस्ट हो रहा है, जो जानीपुर मुश्किल से पहुंच रहा था, अब उसको जानीपुर की जगह सिदड़ा आना, तो ये उस परस्पेक्टिव में भी एक बहुत बड़ा गलत डिसीजन है एडमिनिस्ट्रेशन का।
हाँ। हाँ।
और मैं बोल रहा हूँ एडमिनिस्ट्रेशन निकम्मी है। 938 करोड़ रुपए ये जो है सैंक्शन करा रहे हैं। अब ये तो सबको पता है कि हाई कोर्ट चाहे आप जितना बेहतरीन बना दो, ताजमहल जैसा बना दो, 938 करोड़ वैल्यू,
नहीं लगता भाई एंड ऑफ द डे तो केस ही सॉल्व होने इसमें ज़्यादा से ज़्यादा डिनर तो सर्व कर नहीं रहे तुम।
लेकिन आ, अभी
तो वो 938 करोड़ मैं समझता हूँ जब कंप्लीट होगी तो मैं अपना फ़र्ज़ मानता हूँ कि मैं आर टी आई लगाऊंगा ही लगाऊंगा लगाऊंगा कि कितने आपने लगाए हैं, कितने आपने खाए हैं,
आरटीआई लगाओगे नहीं बाकी बताओ मेरे को कहाँ गए।
बताओ, बताना पड़ेगा इनको, क्योंकि कहीं ना कहीं तो जाएंगे। 938 करोड़ लग नहीं सकता, किसी भी वे में नहीं लग सकता।
पर एक लॉयर है, उनका नाम नहीं लूंगी, उनका कहना था कि ये पैसे भी कम है।
फिर उनके पास भी जाने होंगे, ये तभी कम लग रहे हैं। कम तो नहीं है ये कम, आप हालांकि मेरे को इतना पता भी नहीं है कितने लगते हैं, मगर मैंने ठेकेदारों से बात की थी, जो खुद भी खाते हैं, तो उन्होंने बोला इन्होंने खुला खाना।
अच्छा, बट आपको लगता है ये जो नाइन थर्टी एट अब ऑब्वियसली ऐसे भी खा सकते थे,
तो पेड़ काट के खाना ज़रूरी नहीं है, वहाँ पर रेनोवेशन का काम हो सकता है, वहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है। अगर इतना पैसा यहाँ पर सेंक्शन हो रहा है तो उसके हाफ में अमाउंट में वहाँ पर भी, क्योंकि वो भी I guess around 600 canal में है हाई कोर्ट जो जानीपुर, हाँ तो
उसको भी ठीक हो ही सकता था।
मज़े से। और 938 करोड़ के वो काफ़ी कम अमाउंट में ठीक हो सकता है, और जो लोग दूर आने वाले हैं उनके लिए भी वो ठीक रहेगा। मगर सरकार करे क्या, पैसा तो कमाना ना, कहीं ना कहीं से तो कमाना ही है।
बट आपको लगता है ये जो है ये कहीं और लग जाना चाहिए था, ये जो पैसा है
लग सकता था, बिल्कुल लग सकता था, मुबारक मंडी में लग सकता था, जो हमारे कल्चर प्रमोशन के लिए लग सकता था।
मुबारक मंडी ठीक हो सकता है।
अखनूर वाले एरिया जो फार फ्लंग एरिया है, वहाँ पे भी कल्चर बहुत स्ट्रॉन्ग है। मैं समझता हूँ कि उनको इग्नोर किया जाता है। वहाँ पे डोगरा कल्चर की आपको इतनी छोटी मोटी चीज़ें मिलेंगी, वहाँ पे अलग कल्चर है, डोगरा कल्चर के अंदर भी एक अलग कल्चर है जो आपको वहाँ देखने को मिलेगा, मगर उनको इग्नोर किया जा रहा है। ये पैसे का आधे का आधा 25% भी अगर वहाँ लगता ना, तो जम्मू को हम एक अलग जम्मू दिखा के प्रेजेंट कर सकते थे जो अमरनाथ यात्री आ रहे हैं।
अच्छा, कोई एक ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपने देखी हो जब आप जैसे कल्चरल पर काम कर रहे हैं, तो कुछ ऐसी चीज़ जो कि लोगों को पता नहीं है लेकिन हमारे डोगरा कल्चर में है और आपने उसको एक्सपीरियंस किया उस हेरिटेज साइट पर जाकर, या कुछ ऐसे प्रॉपर एरिया का अगर कल्चर आपने देखा हो जो कि अलग है और लोगों को उसके बारे में पता होना चाहिए।
जैसे मैंने अभी बोला मैं पंचैरी गया था, तो मैंने वहाँ पे कल्चर देखा, मेरे को तो पता भी नहीं था कि वो कैसी जगह कैसी नहीं, मैं तो रिक्रिएशन के लिए गया था। मगर जब हम वहाँ पे गए तो वहाँ पे एक सांकरी मंदिर करके एक जगह, वो भी डोगरा कल्चर का ही पार्ट है। तो मैंने वहाँ पे देखा एक बहुत बड़ा पत्थर था, मैंने वीडियो भी डाली थी, एक बहुत बड़ा पत्थर था और वहाँ पे उनके कल्चर का ये पार्ट है कि हर महीने एक मेला होता है और एक इंसान है, वो बड़ा दुबला पतला इंसान है, वो पत्थर मैंने उठाया, हालांकि मैं फिट हूँ, वेट लिफ्टिंग करता हूँ, मेरे से वो पत्थर इतना सा भी उठाया नहीं गया।
अच्छा,
वो दुबला सा इंसान है, वो पत्थर वो उठा लेता है, वो कैसे उठाता है कैसे नहीं। मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें उसकी बंदे की स्टोरी भी दिखानी चाहिए, क्योंकि वो खाली वो नहीं उठाता है, उसकी पूर्वज जो थे उसकी फैमिली के पहले वो सारे उठाते हैं और सिर्फ वही उठा पाते हैं।
उठाते हैं। अच्छा,
वो पत्थर उठा के सांकरी पहाड़ का पूरा एक चक्कर लगाते हैं। मैं समझता हूँ ऐसी चीज़ें जो है वो मीडिया में भी आनी चाहिए, प्रमोशन उस चीज़ की होनी चाहिए और ये कल्चर का पार्ट है। वहाँ पे लोग आप देखो इतने प्यारे लोग हैं, आप जाओ वो आपका इतने अच्छे से वेलकम करते हैं। उनकी भाषा हमारी डोगरी से अलग है। डोगरी की एक और बड़ी चीज़ जो मैंने नोटिस की है, हर 10 किलोमीटर बाद
डायरेक्ट और वो अच्छी चीज़ है।
डायलेक्ट चेंज होता है।
सांबा की डोगरी अलग होगी, कठुआ की अलग होगी, मेरी अलग होगी, आपकी अलग होगी। तो मैं समझता हूँ एक बहुत अच्छी चीज़ है, मगर सरकार निकम्मी।
<laughs> एंड ऑफ द डे ऐसा इंडिया ये सरकार की कमी है, कहीं फिल्म फिल्म तो नहीं बना रहे इस पे कहीं।
ये टैग मिल गया, सरकार निकम्मी है। <laughs>
नहीं नहीं।
सरकार निकम्मी है, हैशटैग सरकार।
अच्छा, यूथ की तरफ आएंगे यार, काफ़ी गलत चीज़ों में जा रहा है, एस्केपिज्म काफ़ी ज़्यादा, स्ट्रेस आ गया, डिप्रेशन काफ़ी ज़्यादा है, उसी से आता है फिर ड्रग अब्यूज़।
हम्म।
उस पर थोड़ी बात
ये स्ट्रेस भी दो किस्म की है, इसमें मैं ब्लंट होके बोलूँगा। एक तो चलो जो नेचुरल स्ट्रेस है जो आता ही आता है एक यंग एज में, दूसरा सेल्फ क्रिएटेड स्ट्रेस भी बहुत है यूथ के अंदर। थोड़ी सी चीज़ हो जाए यूथ स्ट्रेस हो गया, ये करो वो करो, एनजाइटी हो गई।
एंजाइटी
एनजाइटी तो मेरी नज़र में एक हाँ नई मॉडर्न बीमारी है, वो वेस्टर्न कल्चर से हमने मैंने नहीं देखा कि मेरे जो घर वाले पूर्वज हैं उनको
एक फैंसी वो है, एंजाइटी होगी भाई।
आईफोन नहीं दिया घर वालों में एंजाइटी।
एनजाइटी होगी। तो ये चीज़ें हैं यूथ ने खुद क्रिएट की हैं। मगर अभी ये जो ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम है ऑन अ सीरियस नोट ये काफ़ी सीरियस हो चुकी है। मुझे याद है मैं एट्थ नाइन्थ में था, एक ऑर्गेनाइजेशन आपने भी सुना होगा टीम जम्मू करके, ड्रग्स के ख़िलाफ़ चलती है, मैं उनके साथ जुड़ा था और मुझे तब से पता था क्योंकि मैं एक ऐसी जगह रहता हूँ जो सराउंडिंग एरिया जो है वहाँ पे ड्रग पेडलिंग भी ज़ोरों से होती थी उस टाइम पे और कंजम्पशन भी ज़ोरों से होती थी। तो मैं वो उस सीरियसनेस को समझता हूँ। ड्रग एडिक्ट जो लोग हैं ना, मेरी नज़र में वो विक्टम है, क्योंकि जम्मू जैसे एरिया में या पंजाब जैसे एरिया में जो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ड्रग्स में है, होता क्या है कि एक माइंडसेट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ, मैं अपने ग्रुप में अच्छा खासा हूँ, लड़ाइयाँ झगड़े करता हूँ, डैल मारता हूँ, टोर है, तो कोई ना कोई मेरे पास आके बोलेगा यार तेरी इतनी डैल है, ये ले, ये नशा करके देख। ये पीयर प्रेशर में आ जाता है बंदे को, दिलेरी दिखाने के लिए वो नशा करते हैं। तो मेरी नज़र में वो मानसिक तौर पे, मेंटल तौर पे एक विक्टम होता है करने वाला, और खाली वो नहीं, उसके घर वाले बड़े परेशान होते हैं, क्योंकि शराब का नशा एक अलग चीज़ है, आप छोड़ भी सकते हो, आप अगर कर रहे हो अपनी रिक्रिएशन के लिए कर रहे हो, सरकारी तौर पे लीगल भी है। मगर ये जो सिंथेटिक ड्रग्स है, खासकर जिसको हम चिट्टा बोलते हैं, केमिकल नशा है, ये आपके घर के बर्तन भी बिकवा देगा, चाहे आप करोड़पति भी हो, कॉस्टली भी है और एडिक्शन इतनी है, एक डोज के बाद आप दूसरी लोगे, दूसरी के बाद तीसरी, और करते करते या तो आप मर जाओगे या तो आप सड़क पे आ जाओगे, और कोई एंड नहीं है इस चीज़ का।
केमिकल कॉस्टली का कॉस्ट अच्छा।
इस बात को ज़्यादा ह्यूमरस तो नहीं लेना चाहिए, लेकिन जैसे उड़ता पंजाब मूवी बनी थी, मुझे लग रहा है आने वाले टाइम पे उड़ता जम्मू भी बनने वाली है, क्योंकि जैसी दो प्रोमिनेंट डिस्ट्रिक्ट्स है जहाँ पर सबसे ज़्यादा ये जो नशा है, सांबा और कठुआ।
लेकिन वहाँ सरकार ये पुलिस जो है एडमिनिस्ट्रेशन काफ़ी अच्छा काम कर रही है।
लेकिन उसमें
एक पॉइंट है कि मैं देख रहा हूँ पिछले कई तीन चार सालों में ड्रग्स कम हुआ है, पेडल मतलब कम वो नहीं कह सकते कि बिल्कुल ही ड्रास्टिकली कम हो गया है, मगर जो पेडलर्स है उनको डर भी है और वो पकड़ो भी रहे हैं। ऐसी बात नहीं है, मीडिया में देखते हैं उनको, पुलिस काफ़ी अच्छा काम कर रही है, जो एंटी ड्रग्स टास्क फोर्स है और जितनी भी हमारी पुलिस ऑफिसर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, नारकोटिक्स पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
नारकोटिक्स
इसी साथ मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगा, अब ये खाली केमिकल ड्रग्स में एक और ड्रग ऐड हो गया है जिसको शायद हम सारे जानते हैं मगर इतनी सीरियसली नहीं लेते, इलेक्ट्रिकल सिगरेट्स,
एग्जैक्टली
वेप।
वेप। कल अभी हमने देखा एक जगह रेड पड़ी, वो काफ़ी एडिक्टिव है।
अच्छा रेट बढ़ी।
हाँ जी, कल एक जगह रेड पड़ी क्योंकि वो लीगल नहीं है, इलेक्ट्रिकल सिगरेट्स इंडिया में लीगल है नहीं,
ओके। और वो तो मैंने देखा बच्चे बच्चे वगैरह हम भी कहीं
छोटे छोटे बच्चे कहीं, और उसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपको पता नहीं लगेगा आप कब एडिक्ट हो गए। और दूसरा नंबर, जो बंदा स्मोकिंग करता होगा, टबैको का एडिक्ट होगा, वो एक करेगा अपना सेशन, उसके बाद छः घंटे बाद, दो घंटे बाद करेगा। वेपिंग वाले हर एक सेकंड के बाद पफ लेते हैं, लंग्स
एग्जैक्टली
एग्जैक्टली एग्जैक्ट
कोलैप्स होने ही होने हैं। तो मैं समझता हूँ जो स्कूल वाले यूथ है वो अगर इस चीज़ में,
एक्चुअली बच्चों में छोटे बच्चों में काफ़ी
क्योंकि उसकी स्मेल नहीं है,
क्योंकि सोशल मीडिया एग्जैक्टली और कुछ रील्स बनाने के चक्कर में जो है ये
छल्ले बनाने के चक्करों में।
तो एक आप एसोसिएशन चलाते हैं जो कि कल्चर पर काम करते हैं, खासकर डुग्गर कल्चर पर काम करती है, तो उसके बारे में थोड़ा बताएं।
सही।
देखिए, एसोसिएशन हमारी जो है वो फेडरेशन है, डुग्गर स्टूडेंट्स फेडरेशन। मेनली ये मैंने बनाई थी क्योंकि मेरे को पॉलिटिक्स का काफ़ी पहले से शौक आ गया था। मैं टेंथ में था तो मैंने एक इलेक्शन जीती थी स्कूल में, बस उसके बाद लगा कि अब मैं यही शौक है।
कि भाई मंत्री बनेगा।
वो उसकी भी एक स्टोरी है, वो बताऊंगा मैं।
अच्छा।
जो डुग्गर स्टूडेंट फेडरेशन है, इसका मेन मोटिव ये है कि जम्मू के अंदर जो यूथ है ना, वो पॉलिटिकली इनएक्टिव है काफ़ी ज़्यादा। उसको चाहे सरकार निकम्मी है, जैसे मैंने बोला, सरकार ने पॉलिटिक्स से दूर रखा हमारे यूथ को ताकि यूथ आए ना बीच में और हमारी गलतियाँ ना गिनाए। मगर आज की डेट में मैं जैसे जासिद का मैंने पॉडकास्ट देखा था, वो भी काफ़ी छोटा, अभी शायद उसने स्कूल पास आउट किया है और उसको पॉलिटिकली वो इंथुसियास्ट है, उसको शौक है पॉलिटिक्स का।
जैसे हाँ, वो काफ़ी अच्छा।
तो ऐसे ही और बच्चे होने चाहिए और यूथ होना चाहिए, क्योंकि जो यूथ के पास टाइम है, यूथ के पास एनर्जी है, उसको चैनलाइज करेंगे तो सरकार निकम्मी नहीं रहेगी। सरकार
तो वासु, जैसा आप ये एक हैशटैग बन गया कि सरकार निकम्मी है, तो जैसा ये हिपोक्रेसी या डिक्टेटरशिप चल रही है, क्या लगता है कि यूथ जो है वो पॉलिटिकल आगे आएगा पॉलिटिक्स में या फिर वापस यू टर्न मारेगा?
बट इसमें मैं ऐड ऑन करूँगा यार, पंजाब में मैंने देखा है यूथ जो है वो पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा, और छोटे छोटे मंत्री हैं, देखा आपने, मेरे दोस्त काफ़ी मंत्री बन चुके हैं। अब पंजाब का जो I guess transport minister है वो भी मतलब काफ़ी भाई काफ़ी यंग है।
वही चीज़ है, जम्मू में हो सकता है वो। जम्मू में कैलिबर बहुत है, जम्मू की जो यूथ है, जम्मू सिटी में शायद उतना नहीं आपको देखने को मिले। उधमपुर चले जाओ, कठुआ चले जाओ, फार फ्लंग एरिया के जो लोग हैं और ख़ासकर जो वहाँ पे उनको नॉलेज है कि कैसे एडमिनिस्ट्रेशन चलती है, कैसे पॉलिटिक्स चलती है, वो मैचेबल नहीं है जम्मू सिटी के साथ। तो अगर हमारी जो यूथ है वो अपनी इंपॉर्टेंस को समझे, अपनी पावर को समझे, जो मेरा मोटिव है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव है, हम दूर गांव में जाते हैं, हम वहाँ पे स्पीचेस करते हैं, कल्चर के बारे में तो बताते ही हैं, हम उनको ये भी बताते हैं कि आपके राइट्स क्या हैं, आपके साथ कहाँ गलत हो रहा है। जो आपने डिक्टेटरशिप की बात की, जब से ब्यूरोक्रेसी जम्मू में आई है, डिक्टेटरशिप का ग्राफ ऊपर ही गया, नीचे नहीं हुआ। आप पटवारी के ऑफिस में चले जाओ, आप एसडीएम के ऑफिस में चले जाओ, कुछ होंगे बीच में एक दो ठीक, मगर मैक्सिमम वहाँ पे डिक्टेटरशिप है। आपका अगर हंड्रेड परसेंट अच्छा काम है, आपने करना है, लीगल काम है, तब भी आपको इतना टॉर्चर किया जाएगा कि आप बोलोगे मैं करना ही नहीं।
करना ही है, मतलब कुछ भी बनवाना होता है तो टाइम बड़ा लग जाता है, मतलब बंदा तो सोचे मेरे को बनवा
बड़ी सिर्फ भाई, फिर ऐसे में डेवलपमेंट कहाँ से होगी? जिस बंदे ने बिल्डिंग बनानी है, बिल्डिंग कमर्शलाइज करनी है, उससे कुछ ना कुछ तो जनरेट होगा, रेवेन्यू जनरेट होगा, जॉब्स मिलेंगी। अगर आप उसको इतना टॉर्चर कर दोगे, पूरा पूरा दिन उसको बाहर बिठा के रखोगे, वो बोलेगा यार छोड़ो मैं अपना काम करता हूँ, मैंने क्यों करना है ऐसा।
अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन लेना चाहेंगे। सरकार निकम्मी है, ठीक है, बहुत निकम्मे काम किए सरकार ने, पर एक ऐसा काम जो आपको लगता है कि ये जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए सबसे ज़्यादा हार्मफुल है, वैसे तो बहुत होंगे आपकी नज़र में, लेकिन एक ऐसा आप बता दें।
देखिए, ये बड़ा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है क्योंकि काम ही बड़े बहुत निकम्मे
बहुत निकम्मे काम।
सारे निकम्मे अब निकम्मों में सबसे ज़्यादा वो
काम की।
अभी वो प्रीपेड मीटर्स भी आ रहे हैं, वो भी निकम्मे हैं।
ऊपर
सबसे ज़्यादा निकम्मा काम जो सरकार एक तो भी रायका वाला कर रही है, ये निकम्मा नहीं है, बेवकूफ़ी वाला काम है कि सरकार में जो बंदे बैठे हैं उनकी भी तो आगे जनरेशन होनी ही है, उनको भी तो साह लेना ही है, सांस लेनी ही है। तो मेरी नज़र में सबसे ज़्यादा निकम्मा काम है जो 370 और 35 ए को प्रॉपरली उन्होंने पूरे तरीके से हटा दिया, एब्रोगेट किया। मैं चाहता था उसमें चेंजेस हों, अमेंडमेंट्स हों, वो ज़रूरी थी, टाइम के साथ बहुत ज़रूरी थी जम्मू कश्मीर को बाकियों के साथ जोड़ने के लिए। मगर इन्होंने जो पूरी तरह से हटा दिया ना, ये जम्मू कश्मीर को बाकियों के नीचे दबा दिया, आइडेंटिटी चली कम्प्लीटली चली गई है हमारी जो एम्प्लॉयमेंट थी।
आइडेंटिटी चली।
अब सीधी बात यह है कि हमारे लोगों को आदत नहीं थी कंपटीशन की, चाहे एडमिशन्स की बात कर लो, चाहे नौकरी की बात कर लो। हमारे लोग वहीं जम्मू है, कश्मीर है, लद्दाख था पहले, आपस में कंपटीशन है, जो जीत गया at the end of the day J and K के बंदों की ही नौकरी लग रही थी ना। अब बाहर के लोग जो आ रहे हैं, कंपटीशन बढ़ रहा है, हमारे लोगों को आदत नहीं है और आदत आसानी से आएगी भी नहीं, क्योंकि ये हमारे लोगों का थोड़ा अब ट्रेट बन गया करेक्ट,
और ये कहीं ना कहीं मैं अभी कल एक पॉडकास्ट देख रहा था कनाडा का, वहाँ पे जॉब का बड़ा इशू चल रहा है आजकल ना। एक वैकेंसी होती है और सौ सौ लोग होते हैं।
वही जम्मू वाला हिसाब।
ये की माइग्रेशन होगी, सब बोल रहे हैं वहाँ तू भी आ जा, चाची बैठ गया, तू भी आ जा, तू भी आ जा, नौकरी तू भी आ जा।
नौकरी निकले भाई।
और जम्मू में उससे भी ख़राब हालात ये है कि एक वैकेंसी है, सौ बंदे आए हैं फॉर्म भर के, और लास्ट में वो एक भी चली जाती है, वो कैंसिल ही हो जाती है। वो पता नहीं क्या होता है अब सरकार।
अब पहले तो वैसे मेरा लास्ट क्वेश्चन था, बट आपने आर्टिकल की बात छेड़ दिया तो एक और क्वेश्चन पूछ लूँ। आपने बस एक लास्ट क्वेश्चन पे हम वाइंड अप करेंगे।
बट वाइंड अप कर रहे हैं जल्दी,
आपने कहा कुछ अमेंडमेंट्स होनी चाहिए थी, वो अमेंडमेंट्स क्या थी, शॉर्ट में बताएं कि क्या कुछ चीज़ें थी जो हटनी चाहिए थी और वो हट पूरा का पूरा आर्टिकल उसके लिए हटा दिया गया।
जो मेरी नज़र में चीज़ें हटनी चाहिए थी, कश्मीर सेंट्रिक पॉलिटिक्स हटनी चाहिए थी, जम्मू कश्मीर बराबर होना चाहिए था, लद्दाख बराबर होना चाहिए था। अगर बाइफर्केशन उन्होंने किया तो ये ट्राइफर्केशन कर देते, जम्मू को भी अलग कर देते, दस डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कोई छोटी स्टेट या यूटी तो बनती नहीं। तो अगर बाइफर्केशन उन्होंने कर दी, ट्राइफर्केशन होनी चाहिए थी पहली चीज़। दूसरा, ये जो पावर है वो जम्मू से चलनी चाहिए थी, क्योंकि जम्मू इकोनॉमिक हब भी है और जम्मू बेहतर जानता है कि कैसे जम्मू कश्मीर को चलाया जाए, क्योंकि कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, हेरिटेज जो हमारा हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू है, जम्मू ने चलाया और आगे भी चला चलाने का दम रखता है। तो ये चीज़ें होनी चाहिए थी, ये हुई नहीं। और अच्छी चीज़ जो मेरी नज़र में वो ये हुई है कि आज की डेट में जो कश्मीर है, इस पर हम सारे ही एग्री करेंगे मेरे हिसाब से कि कश्मीर में जो कुछ ऐसे एंटी नेशनल एलिमेंट्स थे वो कहीं ना कहीं न्यूट्रलाइज हुए हैं और उसके लिए सेंटर की तारीफ़ करनी बनती है और मैं करता भी हूँ।
बिल्कुल, पर क्या कर सकते हैं, सरकार निकम्मी है,
स्टेट की सरकार निकम्मी है, एडमिनिस्ट्रेशन।
पता नहीं अब इस पॉडकास्ट के बाद कुछ लोग देखेंगे इसको।
हमारे ब्लॉक है अगर
कोई बात नहीं, मैं फॉलो करवा देंगे।
हाउस हाउस अरेस्ट ना
Thank you so much for this informational podcast Vasu. और वहीं पर हमारे साथ आज की पॉडकास्ट में Kunwar Vasudev थे और कल्चर को लेकर बहुत बात की है ना Zoddie, और
आप भी पॉडकास्ट में काफ़ी बातें कर रहे हो, जितने भी हमारे साथी हैं।
बिल्कुल, और कमेंट्स भी बड़े अच्छे अच्छे आ रहे हैं।
अब तो सारे कमेंट भी आ रहे हैं और और लोग अप्रोच कर रहे हैं कि यार हमें लेके आओ, हमें लेके आओ, और हमारे लिए फिल्टर करना काफ़ी मुश्किल है।
और फाइनली हम हमारा यूट्यूब भी अब ग्रो करना शुरू कर गया, तो thank you so much for your love.
सही।
तो अभी के लिए फ़िलहाल हम दोनों को इजाज़त दीजिए।